द्धाई हजार साल पहले सोला महा जन्पदों की कहानी आज आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ सोला महा जन्पद बुद्ध और महावीर से पहले छटी सतावदी इसापूर में अस्तित्व में आए ये सोला महा जन्पद ये कौन-कौन से जन्पद और क्या था इनका नाम और क्या थे इनकी राजधानिया ये सब बताएंगे आज की वीडियो में सबसे बड़ा महा जन्पद और प्रभावसाली महा जन्पद था मगद जिसकी राजधानी थी राजगीर और वर्तमान में जो गया और पटना के बीच पड़ती है उसके बाद अंगा जिसकी उस वक्त की राजधानी थी चमपा जो वर्तमान में मुंगेर और भागलपुर के बीच है मल्ला जिसकी राजधानी कुसी नारा जो वर्तमान में दिवरिया में है उसके बाद वज्जी जिसकी राजधानी थी वैसाली जो वर्तमान के वैसाली में है वत्सा जिसकी राजधानी थी कौशामबी जो वर्तमान में अलाबाद में है कौशाला जिसकी राजधानी थी स्रावस्ति और कासी जिसकी राजधानी थी बनारस जो कि वर्तमान का बनारस है मतश्या जिसकी राजधानी थी विराट नगर जो वर्तमान का जैपुर सहर है सूर सेना जिसकी राजधानी थी मतुरा जो वर्तमान के मतुरा है उसके बाद पांचाथ जिसकी राजधानी थी अही छत्र जिस जो वर्तमान के पश्चिमी उत्तरप्रदेश में है मद्य भारत में छेदी महाजनपद जिसकी राजदानी थी सोथी वती जो वर्तमान के बुंदेला खंड में है उसके वाद अवन थी जिसकी राजदानी थी उजैन या माहिस मती जो वर्तमान के मद्य परदेश और मालवा छेद्र में है तक्षिन भारत के महाजन्पदों में सबसे प्राजीन महाजन्पद है असमा का, जो की प्रतिस्थान जिसकी राजदानी थी और वर्तमान में वो गोदावरी नतीक किनारे है। गांधारा जो अपनी सिक्षा के लिए प्रसिद्ध था जिसकी राजदानी थी तक्ष सिला वो वर्तमान के रावलपिंडी में है। और कंबोज जिसकी राजदानी थी पॉंच्या जो वर्तमान के राजवरी कस्मीर में है। कुरु जिसकी राजद्धानी थी इंद्रप्रस्थ जो वर्तमान का मेरट सहर है दोस्तो अगर आपको 16 महा जन्पदों की ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कीजिए आगे भी हम ऐस सही ही वीडियो पनाते रहिए